हेलो एबरीवन स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD जॉप में सैनिक स्कूल सक्षक भरती का एक और जो है नया एडवर्डिजमेंट जहां सीधे मेरिट से सेलेक्शन होने वाला है सैनिक स्कूल गोपाल गंज से वेकेंसी आई है सब भी राजियों के कैंटिरेट यहां पर आविदन कर पाएंगे आयू योग्यता क्या रहेगी यह हम में वेबसाइट पर जो जारी किया गया है विग्यापन उसमें देखेंगे एप्लिकेशन फॉर्मेट भी दिया गया है तो चलिए सारी चीजें जो हैं समझते हैं सबसे पहले में वेबसाइट पर आना है सैनिक स्कूल गोपाल गंज से वेकेंसी है और दूसरी इनफॉर्मेशन आप सभी जानते हैं कि सैनिक स्कूल क्लास 6 और क्लास 9 के लिए एंटरेंस एक्जाम के लिए एप्लिकेशन फॉर्मेट जितने भी सैनिक स्कूल की में वेबसाइट है तो वहां पर आप लोगों को फ्रेंट में नजर आएगा होम बेस पर देखेगा ठीक है 16 दिसंबर लास्ट डेट है तो आप लोग भी जो है बताईएगा जो भी 6 या 9 क्लास में अडमीशन यहाँ पर लेना चाते हैं तो सबसे पहले एक एंटरेंस एक्जाम होता है तो यहाँ पर वेकंसी के लिए आप लोगों को कहां देखना है तो टीचिंग के लिए जो है यहां लेटेस्ट न्यूज में आप लोगों को वेकंसी नजर आएगी नीचे to download the application form ठीक है दोनों ही चीज़े आप लोगों को यहीं पर मिल जाएगी सबसे पहले हम बात करेंगे विज्ञापन की तो विज्ञापन जो है जिसमें वेकैंसी जो आई है पीजीटी केमिस्ट्री की एक वेकैंसी कॉंट्रेक्ट्ट्वल बेस पर है और यहाँ क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है तो एमसी होना चाहिए साथ में जो है बीयड होना चाहिए और हिंदी इंगलिस माध्यम से जो है पढ़ाना रहेगा ठीक है 21-25 साल यहाँ पर उम्र रखी गई है सैनिक स्कूल में पोस्ट ग्रेजवेट टीचर्स की जो सैलरी होती है 62,000 से लेकर 65,000 तक ही जो है रहती है अभी जो है अपलाए कैसे करना है तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ एप्लिकेशन फॉर्मेट इस तरीके का है ज यहाँ पर जो है नीचे जो है एक चीज और मैं आप लोगों को दिखा देती हूं यहाँ पर सेलेक्शन जो है कैसे होगा तो purely on merit basis, merit के अधार पर सीधे सेलेक्शन रहेगा लास्ट डेट क्या रहेगी तो सैनिक स्कूल गोपाल गंज के लिए अगर आप अप्लाए करना चा अप्लाए कर पाएंगे काफी अच्छी जो है सैलरी रहती है सैनिक स्कूल में आप सभी जानते हैं और इसके साथ में आप लोगों को यहाँ आवासिय सुविधा भी जो है मिलती है यहाँ पर जो है आप लोगों को क्या करना है तो एप्लिकेशन फॉर्म डाउनलोड कर ले 500 रुपय का जो है डिमांड ड्राफ्ट जो है जनरल ओबीजी और अधर कैटेगरी को बनवाना होगा और SESD को 400 रुपय का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना होगा किस नाम के लिए बनवाएंगे किस नाम से बनवाएंगे तो यहाँ पर आप लोग बैंक में जाकर तू दप्रिंसीपल सैनिक स्कूल गोपाल गंच पेवल एट स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नरेनिया ब्रांच कॉड ये दिया हुआ है डिस्टिक है बिहार ठीक है तो इस के लिए भी जो है यहाँ पर लिखा है application fees can also be paid through online using svi collect सबसे पहले आप लोगों को स्कूल की main website पर जाना है उसके बाद जो है pay online आप लोगों को देखेगा उस पर आप click करेंगे जो की आप लोगों को left side में home page पर दिख जाएगा अभी आपको बता दूँगी वहाँ पर instructions हो निर्देश होंगे उन्हें आप पढ़ेंगे और उसके बाद online payment कर देंगे ठीक है तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देती हूं home page पर यहाँ पर आप नीचे आएंगे और नीचे यह देखिए यहाँ पर लिखा है pay fee online ठीक है तो अगर आप लोग online payment करना चाते हैं तो यहाँ कर सकते हैं otherwise आप लोगों को जो demand draft है वो आप बनवा सकते हैं ठीक है जिनको सुविदा नहीं रहती है कि online payment कैसे करें परिशानी आती है तो वो लोग यहाँ पर school के नाम का बनवा सकते हैं bank draft तो यह जो जानकारी है सैनिक स्कूल काफी सैनिक स्कूल से जो है बिलकुल vacancy आ ही रही है और जैसे vacancy आती जाएगी आप लोगों को channel के माध्यम से पता लगेगा channel को बिलकुल follow करते रहें तो यदि आपका subject है PZT chemistry के लिए आप apply करना चाते हैं तो करिएगा मिलेंगे next video में thank you